यू तो मिस्र दुनिया भर में अपने पिरामिडों के लिए फेमस है। ये जूस करीब 2300 साल पुराने एक काले रंग के ताबूत के अंदर से मिला है। ये जूस मिलने की खबर मिस्र में जंगल की आग की तरह फैल चुकी है। अब इस रहसे में जूस को पीने के लिए 36,000 लोग तैयार है। बताया जा रहा है कि उत्तरी मिस्र के अलेक्जेंडरिया इलाके के पुरातत विद इस पर काम कर रहे थे। पुरातत विभाग के लोगों को काम के दोरान एक विशाल मकबरा नज़र आया। ये मकबरा करीब 10 फुट लंबा था। इसी मकबरे में ये ताबूत दफ्न किया गया था। इस ताबूत में एक ममी भी मिली है। ममी एक संग्रक्षित शव को कहते हैं जिसके अंग और तवचा को जानबूच कर या बिना समझे भूजे ही किसी विदी से संग्रक्षित कर दिया जाता है। बताये जा रहा है कि 305 इसापूर्व से 30 इसापूर्व के बीच के पटोले में काल की है। ममी को खुलने पर भीतर तीन कंकाल पाए गए जो पुरातत विदों के अनुसार सैनिकों के हैं। ममी के साथ एक लाल रंग का पानी भी पुरातत विदों को मिला है। अब इस लाल रंग के पानी को लोग पीने की मांग कर रहे है। लोगों का कहना है कि उन्हें इसे पीने की अनुमती देनी चाहिए क्योंकि इससे उन्हें कोई सुपर पावर मिल सकती है। इसके अलावा कुछ लोगों ने इसे पीने के लिए अपनी सुतंतरता की अधिकार का भी हवाला दिया है कुछ लोगों ने इस मगबरे को शापित बताया और कहा कि अगर इसे खोला गया तो दुनिया में प्लेग जैसी महामारी फैल जाएगी मिसर के जाने माने पुरा तत्विद मुस्त्वा वजीरी ने कहा कि हमने इस ताबूत को खुला और दुनिया में अंधेरा नहीं फैला अल्ला का शुक्र है उन्होंने कहा कि ताबूत के अंदर सबसे पहले मैंने ही अपना सिर डाला था और मैं भी जिन्दा हूँ अब इसे खोच कहें या अंधविश्वास जमीन के भीतर से निकले हजारों साल पुराने इस पानी को पीने के लिए हजारों लोग एक याजका पर साइन कर चुके हैं ताकि उन्हें शक्तियां हासिल हो सके खेर किस्मी सदी में ये वाकई चौकाने वाली तस्वीर है क्योंकि देश दुनिया तेजी से विज्ञान की ओर विकास कर रहा है खबर आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताईएगा साथी देश और दुनिया की तवाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे हैं टीवी नाइन भारत वर्ष टीवी नाइन भारत वर्ष और टीवी नाइन बंगला प्रस्तु करते हैं पश्चिन बंगाल चुनाव पर सबसे बड़ा कॉन क्ले What Bengal Thinks Today देखिए तीज जन्वरी दिन भर अडी सुमबार से शुक्रवार शाम 6 बजे सिर्फ टीवी 9 भारत वर्ष पार यूस टॉप 9 रोज सुभे 7 बजी और शाम 7 बजी सिर्फ टीवी 9 भारत वर्ष पार